Hello students, welcome to physics classes. आज क्लास फर्स्ट ईयर के सेशन में हम लोग लिफ्ट में वस्तु या व्यक्ति के भार में जो आभासी परिवर्तन होता है उसके बारे में अध्ययन करेंगे। तो ये फिगर देखें, जैसे कोई वस्तु अगर किसी स्थान पर रखी गई है तो उसका भार mg नीचे की ओर और उस पर प्रतिक्रिया बल ऊपर की ओर कार्य करता है। अगर इस पर कोई त्वरण काम नहीं कर रहा है तो R बराबर mg ये होता है। अब यहाँ पर हम लोग लिफ्ट के केस को डिस्कस करेंगे। तो लिफ्ट की कई स्थितियाँ होंगी। तो पहली स्थिति जब ये लेते हैं कि जब लिफ्ट विराम में है, मतलब लिफ्ट जो है रुकी हुई है, तो उस समय वस्तु का त्वरण क्या होगा? वस्तु का त्वरण शून्य होगा। तो जब त्वरण शून्य होगा तो व्यक्ति पर जो कार्यरत परिणामी बल होगा वह भी शून्य होगा। तो इस स्थिति में यह आर ऊपर की ओर और mg नीचे की ओर जो काम कर रहा है, तो आर माइनस एम जी जो परिणामी बल है वो जीरो है, तो R equals to M G. इस स्थिति में व्यक्ति का आभासी भार उसके वास्तविक भार के बराबर होगा, अर्थात कोई परिवर्तन नहीं होगा। दूसरी स्थिति, जब लिफ्ट नियत वेग से ऊपर या नीचे गतिमान है, नियत वेग से, तो जब नियत वेग से होगी तो उस स्थिति में वेग परिवर्तन की दर शून्य हो जाएगी, अर्थात व्यक्ति का त्वरण शून्य होगा, तो परिणामी बल भी शून्य होगा। और इस स्थिति में भी आप देखें आर ऊपर की तरफ है और एम जी वेट नीचे की तरफ, तो R minus M G equals to zero, तो R equals to M G, अर्थात इस स्थिति में भी व्यक्ति का आभासी भार उसके वास्तविक भार के बराबर होगा। तो कब? जब लिफ्ट कांस्टेंट स्पीड से ऊपर या नीचे की ओर गतिमान है, क्योंकि जब वेग नियत होगा तो त्वरण शून्य होगा। तीसरी स्थिति, जब लिफ्ट ऊपर की ओर त्वरित गति में है और वैल्यू है A is less than G, अर्थात गुरुत्वीय त्वरण का जो मान है उसके मान से कम, तो व्यक्ति पर ऊपर की ओर त्वरण ए हो गया, व्यक्ति पर ऊपर की ओर कार्यरत बल F बराबर एम ए। अब अगर यहाँ पर ये मान लें कि जो रिएक्शनरी फोर्स है ऊपर की ओर आर वन है, जो इसका द्रव्यमान एम जी नीचे की ओर, और यह ए त्वरण से ऊपर की ओर जा रही है, तो ऊपर की ओर जा रही है, इसका मतलब कि आर वन की वैल्यू अधिक होगी, तो आर वन माइनस एम जी बराबर लगाया गया प्रतिक्रिया बल या परिणामी बल, तो R one minus M G equals to M A, तो R one equals to M G इधर आके प्लस हो जाएगा, तो M A plus M G that is M times G plus A.
इस स्थिति में R one is greater than M G, अर्थात व्यक्ति का आभासी भार उसके वास्तविक भार से अधिक हो जाता है। कब? जब लिफ्ट ऊपर की ओर जा रही हो तब। जब लिफ्ट नीचे की ओर त्वरित गति में है, पहले की स्थिति में हमने देखा कि लिफ्ट ऊपर की ओर जा रही है, इस स्थिति में लिफ्ट नीचे की ओर आ रही है ए त्वरण से, तो व्यक्ति पर नीचे की ओर त्वरण ए, व्यक्ति पर नीचे की ओर कार्यरत बल F equals to M A. अब यह नीचे की ओर जा रही है, इसका मतलब कि ये जो परिणामी बल मिलेगा वह एम जी के क्रॉस मिलेगा, तो M G minus R two, M G minus R two equals to F that is M A. तो are two equals to, ये एम ए इधर चला जाएगा, are to इधर आ जाएगा, तो R two equals to M G minus M A, तो M times G minus A. तो इस स्थिति में देख रहे हैं कि जो गुरुत्वीय त्वरण और इसका त्वरण का अंतर आ गया, अर्थात are to की वैल्यू एम जी से कम होगी क्योंकि एम जी में से कुछ माइनस हो जाएगा। तो इस स्थिति में व्यक्ति का आभासी भार उसके वास्तविक भार से कम हो जाता है। तो यानी लिफ्ट जब ऊपर जा रही हो तो M times G plus A, और जब नीचे आ रही है तो एम जी माइनस ए। जब लिफ्ट नीचे की ओर मुक्त रूप से गिर रही हो, सपोज कर लीजिए कि अचानक ये जिस रोप से जो है कनेक्ट था वह टूट गई, तो व्यक्ति पर नीचे की ओर त्वरण ए बराबर जी, नीचे की ओर कार्यरत बल F equals to M A और ए की जगह पर जी, तो हो गया एम जी। अब इस स्थिति में हमने सपोज कर लिया कि यह रिएक्शनरी फोर्स आर थ्री है, यह नीचे की ओर जा रही है, इसका मतलब एम जी बड़ा हो गया, तो M G minus R three equals to M A, तो R three equals to M G minus M A और एम ए की जगह पर फिर एम जी हो गया, तो M G minus M G that is zero. इस स्थिति में व्यक्ति का आभासी भार शून्य हो जाता है, अर्थात व्यक्ति को भारहीनता का आभास होता है, अर्थात ऐसा लगेगा कि व्यक्ति का अपना कोई भार नहीं है। तो इस स्थिति में जो यह स्प्रिंग बैलेंस है, यह रीडिंग क्या पढ़ेगा? शून्य पढ़ेगा। जब लिफ्ट नीचे की ओर गुरुत्वीय त्वरण से अधिक त्वरण से गतिमान हो, ए की वैल्यू जो है वह जी से अधिक है, इस स्थिति में क्या होगा कि व्यक्ति पर नीचे की ओर त्वरण ए, व्यक्ति पर नीचे की ओर कार्यरत बल F equals to M A, तो एम जी माइनस, यहाँ पर हमने सपोज कर लिया कि रिएक्शनरी फोर्स जो लग रहा है वो आर फोर है, तो M G minus R four equals to M A, तो आर फोर इक्वल्स टू हो गया M G minus M A, यानी एम जी माइनस ए। अब यहाँ पर यह कहा गया कि A is greater than G, तो अगर जी में से ए को माइनस करेंगे, घटाएँगे, तो यहाँ ऋणात्मक वैल्यू मिलेगी, तो R four equals to negative हो जाएगा। और जब यह ऋणात्मक होगा तो यह क्या शो करेगा? इस स्थिति में व्यक्ति का आभासी भार ऋणात्मक होगा और व्यक्ति लिफ्ट के फर्श से ऊपर उठने लगेगा और लिफ्ट की छत तक पहुँच जाएगा। अर्थात अगर लिफ्ट नीचे की ओर गुरुत्वीय त्वरण से अधिक त्वरण से गतिमान है तो उस स्थिति में जो भी व्यक्ति उस लिफ्ट के अंदर है उस पर ऊपर की ओर जो लगने वाला बल है वह बढ़ता जाएगा और एक स्थिति ऐसी आएगी कि वह आदमी उठने लगेगा और उसका हेड ऊपर वाले छत से, यानी लिफ्ट की छत से जो है टकरा जाएगा। यदि लिफ्ट में स्थित नत तल पर वस्तु फिसल रही हो तो नत तल पर वस्तु में त्वरण क्या होगा? ये देखें, ये लिफ्ट है, इस लिफ्ट के अंदर एक नत समतल है और जो कि थीटा कोण पर इंक्लाइंड है। तो इस स्थिति में, इस स्थिति में अगर यह इस पर फिसल रहा है तो त्वरण क्या होगा जब यह नीचे आ रही है या फिर ऊपर जा रही है? तो जब लिफ्ट ए त्वरण से ऊपर जा रही है उस स्थिति में जो त्वरण होगा A one equals to G plus A times sine theta होगा। और जब लिफ्ट ए त्वरण से नीचे की ओर आ रही होगी उस स्थिति में A two equals to G minus A sine theta होगा। अब इस स्थिति में देखें कि यदि क्षैतिज दिशा में त्वरित कार की छत से बधी डोरी से कोई एम द्रव्यमान का पिंड लटका हो, जैसे कार जो है क्षैतिज दिशा में जा रही है और उसकी छत से कोई डोरी लटकी हुई है जिसमें एम द्रव्यमान का कोई पिंड लटका है, तो उसकी गति को यहाँ पर दर्शाया गया है। तो देखिए, जैसे ये कार की छत है और अगर कार नहीं चल रही होती तो यह द्रव्यमान सीधे मतलब ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर लटका होता, लेकिन जब यह ए त्वरण से आगे की ओर जा रही है तो अब यह पीछे की ओर मूव कर जाएगा। जब पीछे की ओर हो गया तो यहाँ पर यह एम द्रव्यमान है, जिस डोरी से यह लटका हुआ है यह ऊपर की ओर एक तनाव टी लगाएगा, ये कोण थीटा है। तो अब यहाँ पर जो इसका वेट होगा एम जी डाउनवर्ड डायरेक्शन में होगा तो ऊपर की ओर जो तनाव ये टी काम कर रहा है, अगर यह कोण थीटा होगा तो यह कोण भी थीटा हो जाएगा, यह कोण थीटा होगा। तो ये टी है तो ये कंपोनेंट हो गया टी कास थीटा और ये कंपोनेंट हो गया टी साइन थीटा। वस्तु आगे की ओर ए त्वरण से, अर्थात कार ए त्वरण से आगे की ओर जा रही है, तो इसका मतलब इस पर पीछे की ओर जो लगने वाला बल हो गया वह एम ए हो गया। अब जब यह संतुलन की अवस्था में होगा, अर्थात इसी पर, इसी स्थिति में रुका हुआ होगा, उस स्थिति में होगा क्या कि T cos theta M G को बैलेंस करेगा और T sine theta M A को बैलेंस करेगा। तो T cos theta equals to M G, T sine theta equals to M A. T की वैल्यू कितनी हो जाएगी? तो जो टी की वैल्यू है, ये आप देख रहे हैं कि T sine theta M A के बराबर है और T cos theta M G के बराबर है। तो T equals to under root M G का स्क्वायर प्लस एम ए का स्क्वायर, तो इसमें से एम को बाहर ले लेंगे, under root G square plus A square. अब अगर T sine theta upon T cos theta divide कर दिए जाए तो M A upon M G, M से एम कैंसिल, तो ए बाई जी यानी tan theta equals to A by G. अब आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि इस थीटा की वैल्यू अगर हम कैलकुलेट कर लें तो जी की वैल्यू पता है, तो ए की वैल्यू को हम यहाँ से निकाल सकते हैं। इसीलिए इस समायोजन को त्वरण मापी एक्सीलरोमीटर कहा जाता है। इस समायोजन को त्वरण मापी या एक्सीलरोमीटर कहते हैं। अब ये कुछ क्वेश्चंस हैं। एक लिफ्ट में रखी भार मापी तुला पर एक व्यक्ति खड़ा है। स्थिर अवस्था में उसका भार 40 किलोग्राम अंकित होता है। यदि लिफ्ट ऊपर की ओर 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के त्वरण से गति कर रही हो तो तुला में अंकित भार का मान ज्ञात कीजिए। तो m कितना है? 40 किलोग्राम। त्वरण 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, g की value 10 metre per second square. Lift ऊपर की ओर जा रही है तो जो रिएक्शनरी फोर्स है R equals to M G plus A, तो वैल्यू पुट कर दीजिए 40 इंटू टेन प्लस टू, तो ये हो गया 12 इंटू फोर्टी, तो आ गया ये आपका 480, 480 न्यूटन हो जाएगा, 480 न्यूटन हो जाएगा और यह द्रव्यमान हो जाएगा 48 केजी। तो अगर हम भार की बात करेंगे, भार की बात करेंगे तो उस स्थिति में यह 480 न्यूटन अर्थात 48 किलोग्राम वेट होगा। तो तुला में अंकित भार जो होगा वह कितना पड़ेगा? अगर न्यूटन में देखें तो 480 न्यूटन हो जाएगा, अदरवाइज किलोग्राम में 48 अर्थात 48 किलोग्राम।
एक लिफ्ट का द्रव्यमान 4000 किलोग्राम है, जबकि उसके सहयोगी तार का तनाव अड़तालीस हज़ार न्यूटन है तो लिफ्ट का ऊपर की ओर त्वरण क्या होगा? विराम से शुरू होकर यह तीन सेकंड तक कितनी ऊंचाई पर पहुंचेगी? लिफ्ट का द्रव्यमान दिया हुआ है 4000 किलोग्राम, ऊपर की ओर त्वरण निकालना है। लिफ्ट की डोरी में तनाव अड़तालीस हज़ार न्यूटन, लिफ्ट ऊपर की ओर जा रही है, जैसा कि इस फिगर से देखें एम नीचे की ओर लग रहा है, टी ऊपर की लग रहा है और त्वरण ऊपर की ओर, तो T minus M G equals to M A, T minus M G equals to M A, तो टी अड़तालीस हज़ार माइनस ये चार हज़ार गुणे नौ दशमलव आठ, यहाँ पर जी की वैल्यू नाइन पॉइंट एट दी गई है, equals to four thousand A. अब four thousand A equals to इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे तो आठ हज़ार आठ सौ आ गया, तो ए की वैल्यू आठ हज़ार आठ सौ बटा चार हज़ार, तो ये आ गया two point two metre per second square. अर्थात इसमें जो त्वरण उत्पन्न हुआ वह त्वरण two point two metre per second square का। अब ये कह रहा है कि लिफ्ट ऊपर की ओर त्वरण हो गया, अब ये विराम से शुरू होकर तीन सेकंड में कितनी ऊंचाई तक जाएगी? तो अगर हम h equals to U T plus half A T square से देखें तो u प्रारंभिक वेग जीरो हो गया plus half A T square, A की वैल्यू 2.2 मिली है और टी स्क्वायर थ्री है तो थ्री का स्क्वायर नाइन हो गया। अब इस तरह से इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो टू से कट करके वन पॉइंट वन वन और इंटू नाइन, तो ये आ गया नाइन पॉइंट नाइन मीटर। अर्थात विराम से शुरू होकर के यह तीन सेकंड में 9.9 मीटर ऊंचाई तक पहुंचेगी। 40 किलोग्राम संहति का कोई बंदर 600 न्यूटन का अधिकतम तनाव सह सकने योग्य किसी रस्सी पर चढ़ता है। नीचे दी गई स्थितियों में से किसमें रस्सी टूट जाएगी? अब ये चार स्थितियां दी गई हैं। अब ये देखिए, रस्सी फिक्स सिरे से बंधी हुई है तो तनाव किधर कार्य करेगा? ऊपर की तरफ। ये बंदर लटका हुआ है, यह mg नीचे की ओर कार्य करेगा। अब जो अलग-अलग स्थितियां दी गई हैं उन स्थितियों में इसे हम लगाएं। तो पहली स्थिति है कि बंदर six metre per second square त्वरण से ऊपर चढ़ता है, तो हमने मान लिया कि रस्सी में तनाव टी है, तो इसी हिसाब से हो गया T minus M G equals to M, यानी T equals to M G plus A. तो जब बंदर six metre per second square त्वरण से ऊपर की ओर चढ़ रहा है तो टी हो जाएगा 40 और ब्रैकेट में 10 प्लस सिक्स, तो ये आ गया आपका 640 न्यूटन। और क्वेश्चन में दिया गया है कि रस्सी अधिकतम तनाव कितना सह सकती है? 600 न्यूटन। अब लग रहा भार कितना? 640। इसका मतलब हो गया कि इस स्थिति में रस्सी टूट जाएगी।
दूसरी स्थिति दूसरी स्थिति में बंदर चार मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर त्वरण से नीचे उतरता है। तो जब नीचे उतर रहा है तो T equals to M G minus A तो टेन माइनस फोर तो यहाँ पे सिक्स इंटू फोर्टी तो यह आ गया टू हंड्रेड फोर्टी न्यूटन। और यह 600 से कम है, अर्थात इस स्थिति में रस्सी नहीं टूटेगी। तीसरे स्थिति में है कि बंदर एक समान चाल से ऊपर की ओर जा रहा है। तो जब एक समान चाल से जा रहा है तो त्वरण क्या होगा? शून्य होगा। तो रस्सी में तनाव T equals to M G plus A तो एम जी प्लस ज़ीरो अर्थात एम जी तो फोर्टी इंटू टेन यानी फोर हंड्रेड न्यूटन। यह भी सिक्स हंड्रेड से कम है, अर्थात इस स्थिति में भी रस्सी नहीं टूटेगी। इसके बाद चौथा केस है, मुक्त रूप से गिर रहा है। तो जब मुक्त रूप से गिर रहा है तो उस स्थिति में ए की वैल्यू जी के बराबर होगी और जो रस्सी में तनाव होगा T equals to M G minus A तो ये G minus G that is zero. इस स्थिति में रस्सी में तनाव शून्य हो जाएगा और जब तनाव शून्य हो जाएगा तो क्या रस्सी टूटेगी? नहीं टूटेगी। एक गुब्बारा त्वरण ए से ऊपर उठ रहा है। सिद्ध कीजिए कि गुब्बारे के भार का वह अंश जिसे गुब्बारे से निकाल लेने पर गुब्बारे का त्वरण दुगुना हो जाता है, वह वैल्यू है A upon G plus two A के बराबर है। तो पहली स्थिति में देखिए ये बैलून है, इस पर ऊपर की ओर कार्य करने वाला जो उत्थापक बल है यह एफ है, इसका वेट एम जी नीचे की ओर कर रहा है। तो इस पर जो बल, जो परिणामी बल गुब्बारे पर ऊपर की ओर लगेगा वह कितना होगा? F minus M G equals to M A. Capital M जो है इस बैलून का मास है। ये पहली स्थिति हो गई। दूसरे स्थिति में कह रहा है कि इसमें से M mass, small M mass जो है कम कर दिया गया। तो जब कम कर दिया गया तो अब इसका मास कितना हो गया? Capital M minus small M. तो जो वेट होगा capital M minus small M into G, त्वरण अब इसका दुगुना हो जाता है। तो इस पर जो ऊपर की ओर लगने वाला बल है वह बल कितना हो जाएगा? Capital F minus capital M minus M into G, ये हो जाएगा। और यह किसके बराबर होगा? यह द्रव्यमान गुणे त्वरण, अर्थात M minus small M into two A के बराबर होगा। अब यह बन गया इक्वेशन टू, इक्वेशन टू और इक्वेशन वन। तो इक्वेशन टू से वन को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। तो इस स्थिति में आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा M G equals to M A minus two small M A, और m times g plus two A equals to capital M into A. अब हमें रेशियो निकालना है small m upon capital M का, तो ये आ जाएगा A upon G plus two A. तो इस प्रश्न में यही कहा गया था कि जो मास निकाला जाएगा बैलून से वह पहले का, पहले जो द्रव्यमान है उसका जो रेशियो है वह A upon G plus two A हो जाएगा। तो ये यहाँ से यहाँ से प्रूफ हो जाता है।